अगर आप धर्मनगरी आने का प्लान बना रहे हैं तो यहां ख़बर आपके लिए सबसे महत्पूर्ण है दरसल आपको कुछ महत्पूर्ण बिंदो पर ध्यान रखना होगा तो चलिए आज हम आपको इस रिपोर्ट में बताते हैं दरसल अगर आप अयुद्ध्यार हैं और अयुद्ध्या में प्रफुराम के साथ साथ अयुद्ध्या के मठ मंदिर में दर्शन बोजन करना चाहते हैं तो आपको यहां सबसे पहले सुरच्छा के नियमों का पालिन करना होगा राम मंदिर में प्रवेश करने के लिए आपको सुरच्छा के कई बाध पार करने होंगे आयुद्ध्या में केवल राम जनम भूमी ही एक ऐसा परिशर है जहां आप कोई भी ऐलेक्टरानिक सामान नहीं ले जा सकते राम मंदिर में दर्शन के लिए आपको बस खुद जाना होगा और साथ में पैसे लेकर जाना होगा इसके लावा आप कुछ नहीं ले जा सकते तो वहीं आयुद्ध्या के दूसरे मठ मंदिर में दर्शन के लिए आप मोबाइल फोन ले जा सकते हैं इतना ही नहीं मठ मंदिर में दर्शन पूजन की लिए आपको शमय पर मंदिर में पहुचना होगा, ताकि मंदिर का पठ बंदना हो जाए, इस बात का आपको मिट्यीज दिहान देना होगा, तो वहीं शर्यू में इश्नान के लिए कोई पाबंदी नहीं है आप कभी भी शर्यू में इश्नान कर सकते हैं